हेलो दोस्तों, प्लस पॉइंट के यूट्यूब के वीडियोस में आपका स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है Niket Shah. दोस्तों आज के इस लेक्चर में हम लोग सीखने वाले हैं कि ये व्हाट इज earth pit, यानी कि अर्थ पिट क्या है, और Earth Inspection pit या जिसको हम लोग Earth Inspection Housing भी बोल सकते हैं वो क्या है, इसको एकदम डिटेल में सीखने वाले हैं। साथ ही साथ हम लोग और एक चीज़ सीखेंगे कि ये जो तीन अलग-अलग प्रकार आपको दिखाई दे रहे हैं, ये Earth Inspection pit या Earth Inspection Housing भी आप बोल सकते हैं, ये तीनों प्रकार में से बेस्ट कौन सा है, आज इस डिटेल लेक्चर में हम लोग एकदम पूरा डिटेल में सीखने वाले हैं। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना, पसंद आए तो लाइक और Share करना ना भूलिए अपने दोस्तों के साथ में। सबसे पहले तो अर्थ पिट का इस्तेमाल कहाँ पे होता है, उसका क्या यूज होता है, और Earth Inspection pit का इस्तेमाल कहाँ पे होता है और क्या यूज होता है, उसको पहले समझ गए, ठीक है। तो सबसे पहले अर्थ पिट की बात करें तो अर्थ पिट का मतलब क्या होता है, आपके घरों में Earthing रहता है। ये Earthing का क्या काम है कि आपके घर पे कोई इक्विपमेंट अगर लगाया हुआ है, उसमें कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो जो एक्स्ट्रा करंट जो रहता है वो अर्थ, अर्थ वायर के जरिए ग्राउंड में चला जाए, करेक्ट। या समझो कभी ओवर करंट आ गया, या आपके सेफ्टी के लिए आपके घर की एक वायर को ग्राउंड में लगाया जाता है, जिसको हम बोलते हैं Earthing. Earthing के अंदर बेसिकली तीन चीजें मैंने दी, जो आपके घर पे से वायर आया है, समझो आपके घर पे से वायर आया, फिर अर्थ रॉड रहता है, इसमें लग रहता है जिसमें रॉड पे लगा हुआ रहता है, या समझो आपने प्लेट डाली हुई है, प्लेट Earthing किया है, रॉड Earthing किया है, जो भी किया है, फिर केमिकल वगैरह डालते हैं इसके आजू बाजू, तो इसको प्रोटेक्ट करने के लिए फिर एक लेयर बनाते हैं आजू बाजू में, आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे। तो बेसिकली अर्थ पिट का मतलब होता है जहां पे आपके घर से आया हुआ वायर, रॉड या प्लेट या जो भी है, उसका लग जो है, उसका ग्राउंड जो है, या उसके अंदर जो आपने कोयला नमक वगैरह जो डाला हुआ है या कुछ केमिकल्स डाले हुए हैं, जो भी है, उसको पूरे चीज को, इस पूरे सेक्शन को हम लोग बोलते हैं अर्थ पिट। ये समझ में अर्थ पिट क्या है। अभी हम लोग देखते हैं Earth Inspection pit क्या है। तो बेसिकली Earth Inspection pit का मतलब ऐसा होता है कि ये देखो, ये मान लो कि ये वायर आया आपके घर पे से, करेक्ट, और ये रॉड जो है अपने जमीन में डाला हुआ है, यहाँ पे केमिकल वगैरह जो मैंने जैसे बताया वो सब डाला हुआ है, सब समझो कोयला मिट्टी वगैरह डाला हुआ है, या केमिकल Earthing करते हो तो केमिकल डाला हुआ रहता है। लेकिन ये जो जहाँ पे ये लग वगैरह यानी कि वायर वगैरह कनेक्ट है रोड के साथ में, उसके आजू बाजू में एक ऐसा सेक्शन, एक चेंबर बनाया जाता है, और उस चेंबर को बोलते हैं Earth Inspection pit. समझ में Earth Inspection pit क्या है? Earthing यानी क्या कि जो आपके घर में जो एक्स्ट्रा वायर निकलता है वो Earthing, वो Earthing जहां पे कनेक्ट होता है उस केमिकल के अंदर जो रॉड लगाया जाता है या केमिकल जो रहता है या जो लग रहता है या पैरेलल कभी-कभी Earthing करते हैं, ये सब चीजों को बोलते हैं अर्थ पिट। और इस चेंबर जहां पे Earthing कनेक्टेड है रॉड के साथ में, उस चेंबर को हम लोग बोलते हैं Earth Inspection pit. ये दो चीजें क्लियर हो गई। चलिए अभी हमारा तीसरा सवाल ये था कि इन तीनों में से बेस्ट अर्थ पिट कौन सा है। अर्थ पिट तो समझ में आई, देखो ये चेंबर बना हुआ है, इसके अंदर समझो Earthing का रॉड वगैरह रहेगा, यहाँ पे तो आपको साफ-साफ दिखाई दे रहा है, हालांकि बहुत खराब है ये, लेकिन, अ, दिखाई दे रहा है आपको, करेक्ट। तो ऐसे तीन में से कौन सा सही है, चलो उसको देख लेते हैं।
तीन प्रकार में से सबसे पहला हम लोग जो ये प्रकार को देखते हैं वो है Concrete Earth Pit, यानी कि प्री कास्ट और Earth Pit भी आप बोल सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं कि पहले से बनाई हुई एक चेम्बर बनी हुई रहती है, उसके ऊपर समझो एक ढक्कन लगा हुआ रहता है जो कि कंक्रीट का रहेगा, या कभी-कभी बहुत ही गलत है लेकिन कुछ मेटल का ढक्कन लगा हुआ रहता है, ये गोल टाइप में रहेगा या स्क्वायर टाइप में रहता है, ऐसा कुछ अलग-अलग स्टाइल में अर्थ चेम्बर मिलता है, इसको बोलते हैं Concrete Earth Pit. ओके, दूसरा Earth Pit आता है जो आप लोग खुद बनाते हो। अभी क्या होता है, ब्रिक Earth Pit या स्टैंड Earth Pit बोलते हैं हम लोग। आपके घर पे से वायर जो निकाला, आपके घर के बाजू में कुछ ज़मीन है, खड्डा किया, खड्डे के अंदर रॉड या जो भी प्लेट वगैरह डाला, उसको वायर आप कनेक्ट कर दिया और उस खड्डे को आपने कोयला और नमक से भर दिया। ये एक प्रकार से Earthing है जिसको हम लोग सैंड पिट बोल सक-, बोल सकते हैं। या तो फिर उस जगह पे आप ऐसा दीवार बना डालोगे, ओके, कंक्रीट का, या समझो आपने आ, ये ब्रिक का एक दीवार बना दिया, ईंट का दीवार बना दिया, ये हो गया ब्रिक्स Earthing. ओके, तो ऐसे भी कुछ अर्थिंग्स होते हैं, बेसिकली चालू Earthing जिसको हम लोग बोल सकते हैं। तीसरा जो Earthing है पॉलीमर Earth Pit या PVC Plastic Earth Pit भी आप बोल सकते हैं। बेसिकली इसमें ऐसा होता है कि ये जो प्लास्टिक का एक चेम्बर बना हुआ रहता है जिसके अंदर आपके घर से जो वायर आया हुआ है वो आपके अंदर इंस्पेक्शन या रॉड के अंदर कनेक्ट होता है और उसको पूरा चेम्बर जो है वो प्लास्टिक का बना हुआ रहता है, पॉलीमर प्लास्टिक का। तो ये हिसाब से एक Earth Pit होता है ना कि तीन ये अलग-अलग प्रकार हो गए। लेकिन हमारा सवाल ये है कि तीनों में से बेस्ट कौन सा, वो हमें देखना है Earth Pit के अंदर, Earth Inspection Pit के अंदर, बराबर है। तो उसके लिए सबसे पहले हमें ये तीनों के एडवांटेज और डिसएडवांटेज को समझना जरूरी है। ये तीनों के फायदे और नुकसान क्या है वो पहले समझेंगे तो हमें समझ में आएगा कि ये तीनों में से बेस्ट कौन सा है, करेक्ट। तो सबसे पहले Concrete Earth Pit के फायदे बताऊँ, यानी कि एडवांटेज बताऊँ, तो एक तो कंक्रीट से बना हुआ रहता है तो इसमें जंग वगैरह लगेगा नहीं। हाँ, इसके ऊपर अगर ढक्कन वगैरह मेटल का है तो जंग लगने की संभावना है। दूसरा ये मजबूत है, इसके वजह से गाड़ी वगैरह गुजरेगी तो भी कोई दिक्कत नहीं, इसका थर्मल कनेक्टिविटी वाकई काफ़ी में वाकई अच्छा रहता है। फिर लॉन्ग लास्टिंग है, एक बार लगा दिया तो छोड़ दो, हो गया। इजी टू इंस्टॉल है लेकिन अनब्रेकेबल भी है साथ ही साथ। इजी टू इंस्टॉल इसके लिए कि हाँ, इजी टू इंस्टॉल तो हम लोग एक प्रकार से नहीं बोल सकते बिकॉज कैसा है, इसको लगाने में बहुत सारा लेबर वर्क जाएगा, लेकिन आसानी से बेसिकली प्री कास्ट आता है, मतलब कंपनी से ही उसका परफेक्ट साइज समझो 400 बाई 400 का साइज बनकर ही आता है, तो आप इजी टू इंस्टॉल है, आप पहले खड्डा कर लो वो हिसाब से ही आप डायरेक्ट इजीली इंस्टॉल कर सकते हो। ओके, तो ये उसके कुछ फायदे हैं हमारे Concrete Earth Pit के। इसी प्रकार से ब्रिक Earth Pit की अगर मैं बात करूं, सबसे कम कॉस्ट पे बनने वाला Earth Pit ये वाला है, ब्रिक Earth Pit या Sand earth pit, क्योंकि आप आधे एक घंटे में रेडी हो गया आपका Earthing, करेक्ट। एक तो कम से कम जगह में बन जाएगा, कम से कम कॉस्ट में बन जाएगा, लेबर भी बहुत कम लगेगा, ये आप खुद भी बना सकते हैं, कभी कोई लेबर की भी जरूरत नहीं पड़ती, इजी टू इंस्टॉलेशन है, स्पीडली इंस्टॉलेशन है, ये सब उसके फायदे हैं।
लेकिन जितने आपको ये दोनों के फायदे दिख रहे हैं ना, उससे ज़्यादा नुकसान है। चलो नुकसान को भी देख लेते हैं, यानी डिसएडवांटेज देखते हैं। सबसे पहले तो negative carbon effect. Negative carbon effect का मतलब अभी जैसे कि आपको मालूम है कि पृथ्वी पे धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़ रहा है, बर्फ ग्लेशियर वगैरह पिघल रहे हैं, तो जो पानी का जो क्या बोल सकते हैं सरफेस जो है वो बढ़ते जा रहा है। तो इसका रीज़न है कार्बन एमिशन, जो नेगेटिव कार्बन एमिशन जो रहता है। तो बेसिकली उसको पृथ्वी से बचाने का हम लोग ने मतलब एक जिम्मा लिया हुआ कि भाई पृथ्वी में पॉल्यूशन को कैसे रोका जाए, तो इसके लिए एक डिसएडवांटेजेस है ये। सॉइल पॉल्यूशन, सॉइल पॉल्यूशन का मतलब क्या है, आपने समझो कंक्रीट अर्थ पिट या ब्रिक वाला अर्थ पिट आपने बनाया, समझो इतना गड्ढा खोदा, उसमें ब्रिक्स वगैरह बना के सब डाल दिया, तो उस जगह पे ये बंजर जमीन हो जाएगी, उस पर फिर कुछ नहीं उगा सकते, ये जमीन आपके लिए वेस्ट हो गई। समझ में आ रही बात? इसके लिए सॉइल पॉल्यूशन भी एक तरीके से हो रहा है। फिर कभी-कभी आपने समझो कंक्रीट Earthing ना बनाते हुए ब्रिक बना बनाया, सैंड बनाया, तो आपने जो कनेक्टर्स वगैरह ये जो लगाए थे अंदर रॉड वगैरह, इंसुलेशन वगैरह जो था वो ख़राब हो जाता है धीरे धीरे। जैसे रोज मतलब समझो बारिश के मौसम आते हैं, अलग अलग मौसम में अलग अलग चीज़ें अंदर आती है, तो जिसकी वजह से ख़राब होने की संभावना बढ़ जाती है। इसकी वजह से लिमिटेड लाइफ स्पैन, यानी कि बार बार आपको हर दो एक दो साल में फिर वापस चेंज करना पड़ेगा, Earthing आपको वापस करना पड़ता है। फिर यहाँ पे लेबर वर्क जो रहता है वो काफ़ी मिसयूज्ड होता है, क्योंकि जो आप बंदे लोग लेकर आते हैं उसको प्रॉपर नॉलेज ही नहीं रहता इसको कैसे किया जाए, वो जस्ट गड्ढा खोदा, अंदर रॉड ला लिया, हो गया ख़त्म। तो मतलब यहाँ पे लेबर जो रहता है वो उसको प्रॉपर नॉलेज नहीं रहता है, या चाइल्ड लेबर का प्रयोग किया जाता है, ये बहुत ही गलत चीज़ है। चाइल्ड लेबर का भी यूज़ होता है जिसकी वजह से उनको प्रॉपर नॉलेज नहीं रहता। एक तो गवर्नमेंट भी बैन करती है, लेकिन तो भी काफ़ी सारी जगह पे यूज़ होता है आजकल भी, और लेबर को कोई नॉलेज नहीं रहता, आपका जो Earthing वो प्रॉपर कभी होगा ही नहीं। ओके, तो ये एक बहुत बड़ी मुसीबत होती है। टेम्परेचर, आपका जो एनवायरनमेंट है वो भी गंदा होता है इसकी वजह से। दूसरा, ये कंक्रीट बना हुआ, कंक्रीट से बना हुआ, तो रिसाइकल आप कर सकते हैं क्या दोबारा? अगर समझो आपको इसको बढ़ाना है तो बढ़ा सकते हैं? नहीं। इसको रिसाइकल करना है तो कर सकते हैं? नहीं। तो ये सब चीज़ें मुश्किल ही है, ये डिसएडवांटेज है। और भी बहुत सारे डिसएडवांटेज, जैसे कि डिफिकल्ट फॉर मेंटेनेंस। अगर समझो मैं अगर मेंटेनेंस का डिपार्टमेंट का हूँ, मैं Earthing चेक करने गया, और तो ये जो उसका ढक्कन है ना, ये समझो 400 बाय 400 का इसका है, तो इसके लगभग समझो चेम्बर का ही हम लोग वजन अगर गिनेंगे तो 200-250 किलो का रहेगा उसका। ये जो ऊपर का जो ये ढक्कन रहता है ना, वो कम से कम 25 से 30 किलो का है। तो मेरे अकेले की बस की बात है ही नहीं है उसको उठा, मेरे को 2-3 लोग लेकर जाने पड़ेंगे, बहुत डिफिकल्ट काम हो जाएगा। दूसरा, उसमें परफेक्ट चेकिंग करने का मुझे समय ही नहीं मिलेगा, क्योंकि ये सब में ही बहुत सारा टाइम पास हो जाएगा, बराबर है। तो ये प्रैक्टिकल टू लिफ्ट एक आदमी के लिए नहीं है, 2-3 आदमी लोग लेके जाना पड़ेगा। कभी कभी ये समझो कंक्रीट Earthing फिक्स हो गया, अगर आपको आगे चल के Earthing को बढ़ाना है तो बढ़ा सकते हैं क्या? नहीं, ये फिक्स है, बहुत सारा खर्चा किया इसके पीछे, तो दोबारा आप खर्चा करोगे नहीं।
फिर रेनी सीजन में बहुत खतरनाक है। क्यों? अभी आपने समझो ये अर्थ पिट है, उसमें कंक्रीट का ढक्कन नहीं है, समझो एक मेटल का ढक्कन लगाया, तो अंदर जो रॉड है और ये मेटल के ढक्कन के बीच में देखो जगह कितनी कम है। समझो बारिश के मौसम में पानी अंदर गया है या कुछ है, तो यहाँ पे कैपेसिटेंस जनरेट होता है। तो अगर गलती से भी कोई बच्चा या कोई आदमी भी इसके ऊपर आ गया या गलती से कुछ टच हो गया ना, तो बहुत बड़ी मुसीबत हो सकती है, यानी कि इंसानों को नुकसान भी हो सकता है इसकी वजह से। तो ये सेफ्टी के मामले में मेरे हिसाब से तो बिल्कुल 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 गलत है। सो, अभी भी मैं बता रहा हूँ कि बहुत खतरनाक है, ना करिए, नहीं है। भले हमारे इंडिया में स्टैंडर्ड नहीं बने हुए, लेकिन ये बहुत ही गलत चीज़ होती है इसके अंदर, ठीक है। दूसरा, इसकी वजह से प्रॉपर Earthing ना होने की वजह से हमारा इक्विपमेंट जो घर के रहता है वो डैमेज हो सकता है, बहुत सारी चीज़ों का सामना करना पड़ सकता है हमको। तो ये जो चीज़ें हैं, ये Concrete Earth Pit और जो ब्रिक वाला Earth Pit या Sand earth pit के डिसएडवांटेजेस है। अभी बात करते हैं प्लास्टिक PVC earth pit जो आते हैं उसके बारे में बात करते हैं, उसके एडवांटेजेस। तो एक तो एडवांटेज क्या है, ईजी टू इंस्टॉलेशन है। अब ये पूरा जो अर्थ इंस्पेक्शन जो पिट है ना प्लास्टिक का, इसकी पूरे की जो वजन रहेगा लगभग 25 किलो, इसका ढक्कन लगभग 5 किलो के अंदर का उसका ढक्कन है। तो एक आदमी आसानी से जा सकता है, उसको ओपन कर सकता है, चेक कर सकता है Earthing के अंदर, जो भी आप करना चाहे रिफिल वगैरह जो भी मतलब केमिकल दोबारा डालना चाहे कर सकते हैं आसानी से। रश फ्री, इसको कभी जंग नहीं लगेगा, टूटेगा नहीं, क्योंकि बहुत अच्छा क्वालिटी का बनाया हुआ रहता है पीवीसी। लेबर कॉस्ट भी बहुत कम लगता है। अगर मैं समझो ट्रांसपोर्ट में लेकर भी आऊँ जो कंक्रीट वाला Earthing, तो ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस मेरे को कितना लगेगा? ये तो क्या एक लेबर साले उठा के लेकर आ गया, क्योंकि 25 किलो एक आराम से लेबर आ, एक ही लेबर पूरा इंस्टॉल करके चलाया, जबकि उसके लिए 2-3 आदमी लोग मिनिमम लगेंगे आपको, ठीक है। तो लेबर कॉस्ट भी बहुत कम है, इंस्पेक्शन करने के लिए काफ़ी आसान होता है, रिसाइकलेबल है, इसको दोबारा रिसाइकल भी कर सकते हैं, जबकि ब्रिक या कंक्रीट जो रहता है उसको रिसाइकल करना बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। आपको कभी इसको बढ़ाना है तो इसको रिमूव किया, दूसरा बड़ा लगा दिया, खेल खत्म। इसको पैरेलल करना है तो भी आसानी से हो सकता है, हैवी ग्रेडेड है। तो बहुत सारे इसके एडवांटेजेस मैंने देखे, मुझे नहीं लगता कि कुछ डिसएडवांटेजेस है, क्योंकि रिसाइकल है, ओके, और इससे कोई एनवायरनमेंट में नुकसान नहीं होता है, इसके लिए मुझे बहुत अच्छा लगा। तो I hope कि गवर्नमेंट जल्द से जल्द इसके ऊपर कोई स्टैंडर्ड, मैंने बहुत सारी एक्चुअली वेबसाइट देखी दुबई की, ऑस्ट्रेलिया की, यूएसए की, तो वहाँ पे ज़्यादातर लोग है ना PVC earth pit यूज़ करते हैं, और हमारे इंडिया में ऐसा कोई स्टैंडर्ड बना हुआ नहीं है, तो इसके लिए लोग कंक्रीट का या ब्रिक का या वो जो सैंड वाला Earth Pit बनाते हैं, पीवीसी बहुत कम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो मैं ऐसा चाहता हूँ कि आप लोग PVC earth pit का यूज़ करो ताकि एनवायरनमेंट में नुकसान ना हो और काफ़ी सारे उस, आपको ही उसकी बेनिफिट हो। तो I think ये वीडियो आपको पसंद आया रहेगा दोस्तों। मेरे हिसाब से आपके लिए Earth Pit जो है सबसे बढ़िया जो Earth Pit है वो पीवीसी यानी कि पॉलीमर प्लास्टिक का जो Earth Pit बना हुआ रहेगा आपके लिए एकदम सही रहेगा। दोस्तों अगर आपको Online Courses करना है तो मेरा WhatsApp नंबर है, ये मेरा WhatsApp नंबर है जिसमें मुझे केवल हाई का मैसेज डाल दो Online Courses में हम लोग ने wireman, motor rewinding, electrical, electronics, computer repairing, mobile repairing, AutoCAD, 3D animation, 2D animation, Python, वैसे कई सारे अनगिनत कोर्सेज चालू कर दिए। ये सब कोर्सेज करने के लिए केवल मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड करना है, PlusPointTraining न्यू नाम का। ये गूगल प्ले स्टोर से आपको मिल जाएगा। अधिक जानकारी चाहिए तो मेरा WhatsApp नंबर है, जिसपे केवल मुझे हाई का मैसेज डाल दीजिए तो मैं आपको पूरी जानकारी WhatsApp के माध्यम से भिजवा दूंगा। तो दोस्तों ये वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक और Share करना ना भूलें अपने दोस्तों के साथ में। अगर आप नए हैं चैनल के ऊपर तो Subscribe का बटन दबा के बेल का आइकन दबा दीजिए, ताकि मेरे जो भी नए वीडियोस आएगा उसको नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। चलिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.